नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिजनस टिप्स और ट्रिक्स और हम आपको इस चैनल के माधियम से बिजनस के नही नही तरीके बताते हैं जिससे आप कम लागत में ज़्यादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ सिरोही नसल की बकरी पालन की अच्छी कमाई आईए जानते हैं इसके बारे में बेहत खास होती है बकरी की ये नसल गौट फार्मिंग में अच्छी कमाई करवा रही है सिरोही बकरी बिजनस के लिहाज से काफी फाइदे का सौधा मानी जाती है इसका नाम राजस्थान के सिरोही जिले के नाम पर पड़ा है सिरोही के लावा जैपूरा अजमेर और यूपी में भी इस ब्रीड की बकरी पाली जाती है इस बक्री की खास यह दिये है कि यह कड़े मौासम में भी पल बढ़ जाती है इंडियन काउंसिल फॉर एग्रिकल्चर रिसर्च इस बारे में एक सफल कारोबारी की कहानी भी शेयर की है इसमें मत्य प्रदेश के धार जिले की दीपक के बारे में बताया गया है जिसने 2001 में अपने गाउं में बक्री पालन शुरू किया शुरू में उसे नुक्सान हो रहा था तब सेंट्रल इंस्ट्रिट और रिसर्च ओन गोट के वैग्यानिकों ने वहां का धौरा किया और उसे शिरोही बक्री पालने की सला दे उसके बाद से दीपक का घाट मुनाफे में तब्दिल हो गया इसे खास तोर पर मीट के कारोबार के लिए पाला जाता है क्योंकि ये काफी तेजी से बढ़ती है ये दूद भी पच्चे देना शुरू करती है ये बक्री कितने में खरीदें और कैसे करें इनका पालन इस बक्री को खास तोर पर मीट के लिए पाला जाता है हाला कि ये दूद भी ठीक ठाक देती है आम तोर पर सिरोही बक्री आदा लीटर से लेकर 700 एमल तक दूद देती है इसकी दो ब आम तोर पर एक बक्री का वजन 33 किलो और बक्री का वजन 30 किलो तक होता है इस बक्री की बॉड़ी में बुलेन के धब्बे बने होते हैं ये पूरे शरीर पर फैले होते हैं इसके कान बड़े बड़े होते हैं और सिंग हलके से कब वाले होते हैं इनकी हाइट मीडियम होती सिरोही बकरी साल में दो बार बच्चों को जन देती है आम तोर पर दो बच्चों को जन देती है सिरोही बकरी 18 से 20 महा के उम्र के बाद बच्चे देना शुरू कर देती है नए बच्चों का वजन 2 या 3 किलो होता है आपको राजस्थान की लोकल मार्केट में ये बकरी मिल ज किलो और बक्रे की 400 रुपे प्रतिक किलो होती हैं इसे आप एक अंदाजे के तौर पर लेकर चलें ताकि आपको मोलभाव करने में सहुलियत रहे अगर आपका इलाका गर्म और सूखा है तो आप सौ फिसदी शिरोही बक्री खरीद कर इसका पालंग शुरू कर सकते हैं लेकि कि मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि यह बक्रियां गर्म और सूखे मौसम में ज्यादा अच्छे से बढ़ती है अगर आपके पास चराने की जगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है यह इस बक्री की सबसे बड़ी खासियत है कि इसे आप फार्म में चारा खिला कर पाल सकत बक्रियों को आप से खरीद कर ले जाएंगे और आप चाहें तो इसे पास की बंडी में ले जाकर खुद भी बेच सकते हैं तो यह थी दोस्तों हमारी आज की टिप्स जिससे आप बहुत चल्दी अपना बिजनस शुरू कर सकते हैं ऐसे ही टिप्स और ट्रिक्स के लिए द हमारे चैनल को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू